Now next is P type semiconductor. देखो, जब हमने पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज ऐड करी थी तो हमें इलेक्ट्रॉन डोनेशन में मिला था और कंडक्टिविटी इंक्रीज हो गई थी क्योंकि चार्ज कैरियर्स बढ़ गए थे और मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स इलेक्ट्रॉन्स थे। अब देखो, अगर मैं प्योर सेमीकंडक्टर में क्या करूँ, ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी को ऐड करूँ। ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी का मतलब वो एटम्स जिनके लास्ट वाले शेल में थ्री इलेक्ट्रॉन्स हो, तो ट्राईवैलेंट इंप्योरिटीज उनको बोलते हैं। तो अगर मैं ट्राईवैलेंट इंप्योरिटी प्योर सेमीकंडक्टर में ऐड करूँ तो जो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स बनेंगे उनको हम बोलते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर्स। अब ये ट्राईवैलेंट इंप्योरिटीज कौन सी होती हैं, इनको आप याद रख सकते हो बागी से, ठीक है, बागी। उसको कैसे याद किया था, पास बी से, इसको बागी से। बागी का मतलब B stand for boron, A stand for aluminium, G stand for gallium and I stand for indium. और ऐसे भी आप याद रख सकते हो, देखो जब आपके ज्यादा मार्क्स आते हैं तो आप पास हो जाते हो, और जब कम मार्क्स आते हैं पूरे इरिटेट हो जाते हो, बागी बन जाते हो, है ना। तो इसका मतलब जहाँ पे कम इलेक्ट्रॉन्स होंगे, थ्री इलेक्ट्रॉन्स, वहाँ पे बागी याद रखना। जहाँ पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स होंगे मतलब पेंटावैलेंट इंप्योरिटीज, वहाँ पे पास भी, ठीक है। तो ये वाले जो अगर एटम्स हम ऐड करेंगे प्योर सेमीकंडक्टर्स में तो पी टाइप सेमीकंडक्टर्स बनेंगे। तो मैंने क्या किया, प्योर सेमीकंडक्टर ले लिया जर्मेनियम का, सिलिकॉन भी ले सकते हो। मैं बार बार सिलिकॉन ले रहा था तो मैंने कहा अब जर्मेनियम ले लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमें पता है जर्मेनियम है, ये तो इनके पास तो फोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं आउटर मोस्ट शेल में, तो ये तो फोर कोवलेंट बॉन्ड्स बना सकते हैं। लेकिन ये जो बोरोन है इसके बेचारे के पास तो थ्री इलेक्ट्रॉन्स ही हैं बाहर वाले शेल में, तो ये तो थ्री कोवलेंट बॉन्ड्स ही बना सकता है। तो इसने क्या किया, इस बॉन्ड में एक इलेक्ट्रॉन दिया, ये बन गया, इधर दिया ये बन गया, इधर दिया ये बन गया, तो थ्री कोवलेंट बॉन्ड्स तो इसने अच्छे तरह से बना लिए। लेकिन चौथा कोवलेंट बॉन्ड बनाने के लिए इसके पास इलेक्ट्रॉन ही नहीं है। इधर जर्मेनियम तो देने को तैयार है अपना इलेक्ट्रॉन, लेकिन बोरोन के पास है ही नहीं। तो ये वाला जो बॉन्ड है इसमें इलेक्ट्रॉन की क्या आ जाएगी, डेफिशिएंसी आ जाएगी, कमी आ जाएगी। तो ये वाला जो बॉन्ड है ये एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको बाय डिफॉल्ट क्या मिल गया, एक होल मिल गया। तो इसमें फिर एक्स्ट्रा में ही चल रहा है होल्स, मतलब पॉजिटिव चार्ज कैरियर्स इसमें होल्स होंगे, मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स, होल्स इसमें एक्स्ट्रा में ही चल रहे हैं, ठीक है। अब क्योंकि ये हमको इलेक्ट्रॉन डोनेट तो नहीं कर रहे हैं, बल्कि अब तो क्या है, ये बॉन्ड रेडी है, ये अपना सेमीकंडक्टर जो नया बना ये तो रेडी है एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए, एब्जॉर्ब करने के लिए। तो इसलिए हम ये वाली जो इंप्योरिटीज होती है ट्राइवेलेंट इंप्योरिटीज, इनको हम क्या बोलते हैं, एक्सेप्टर इंप्योरिटीज भी बोलते हैं, क्योंकि इनको ऐड करते ही क्या हुआ, जो हमारा सेमीकंडक्टर है, ये जो बॉन्ड है ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने की टेंडेंसी शो कर रहा है, ठीक है।
तो हमें पता लग गया कि इसमें क्या हो गए, होल्स मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स होंगे, इलेक्ट्रॉन्स माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स होंगे, इसलिए इनको पी टाइप सेमीकंडक्टर्स भी कहते हैं। और एक्सेप्टर इम्प्योरिटीज क्यों कहते हैं वो भी हमें पता लग गया। अगेन इसमें क्या होगा कि जो पूरा क्रिस्टल है, पूरा जो पी टाइप सेमीकंडक्टर है वो न्यूट्रल ही रहेगा, ठीक है। लेकिन जो हमारी एक्सेप्टर इम्प्योरिटीज है, जब ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगी, मतलब जैसे ही हम रूम टेम्परेचर पे बोलेंगे पहुँचेंगे तो कुछ बॉन्ड्स टूटेंगे, कुछ बॉन्ड्स टूटेंगे तो क्रिस्टल में फ्री इलेक्ट्रॉन्स भी आ जाएँगे, तो ये बोरोन उनमें से एक इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर सकता है। तो जब ये इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा में हो जाएगा, तो बोरोन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो एक्सेप्टर इम्प्योरिटी एटम पे नेगेटिव चार्ज आ जाता है, लेकिन पूरा का पूरा क्रिस्टल न्यूट्रल ही है, बिल्कुल उसका जस्ट अपोजिट है। अब बैंड थ्योरी के बेसिस पे हम समझ लें तो जैसे ही हम क्या करते हैं, एक्सेप्टर इम्प्योरिटी एटम्स ऐड करते हैं, तो acceptor energy level valence band से जस्ट ऊपर क्या करता है, अपना एनर्जी लेवल बना लेता है, जिसको हम एक्सेप्टर एनर्जी लेवल कहते हैं। और इनके बीच में गैप आपको पता ही है, ये वाला जो अपर मोस्ट एनर्जी लेवल है वैलेंस बैंड का और ये जो एक्सेप्टर एनर्जी लेवल है, इन दोनों के बीच गैप कितना होता है, सिलिकॉन के लिए 0.05 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और जर्मेनियम के लिए 0.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और ये गैप डिस्टेंस वाला गैप नहीं है, एनर्जी का गैप कह रहा हूं मैं, मतलब इसकी एनर्जी में से इसकी एनर्जी को अगर हम माइनस कर दें तो वो इतनी आएगी, जर्मेनियम के लिए इतनी आएगी, सिलिकॉन के लिए इतनी आएगी। तो हमें पता है जैसे ही हम फिर अपना टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो वैलेंस बैंड में से कुछ इलेक्ट्रॉन्स कंडक्शन बैंड में चले जाएँगे। अब क्योंकि एक्सेप्टर एनर्जी लेवल बहुत ही पास में है तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स इनमें भी चले जाएँगे। अब ऊपर तो गए दो इलेक्ट्रॉन, तो कंडक्शन बैंड में टू इलेक्ट्रॉन्स ही हैं, लेकिन वैलेंस बैंड में चार होल्स बन गए। तो फिर इसमें ज्यादा चार्ज कैरियर्स कौन से हैं, होल्स, तो मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स हो गए होल, माइनॉरिटी चार्ज कैरियर्स हो गए इलेक्ट्रॉन। और जैसे ही देखो ये इधर मैंने नेगेटिव आयन बनाया, इलेक्ट्रॉन्स नहीं बनाए, क्यों? क्योंकि वैलेंस बैंड से जैसे ही इलेक्ट्रॉन जाएँगे एक्सेप्टर एनर्जी लेवल में, तो एक्सेप्टर एनर्जी लेवल्स के जो एटम्स हैं, जैसे बोरोन हो गया, वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा, एब्जॉर्ब करेगा। तो इलेक्ट्रॉन को एब्जॉर्ब करेगा तो उस पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, तो वो क्या बन जाएगा, बोरोन माइनस, मतलब माइनस आयन बन जाएगा। तो इसलिए मैंने माइनस आयन से यहाँ पे दिखाया है, यहाँ पे फ्री इलेक्ट्रॉन से दिखाया है, और ये होल्स हैं।
ठीक है, तो ये हमारा इस तरह से पी टाइप सेमीकंडक्टर भी पूरा हो गया। ध्यान रखना पास बी एंड बागी, ठीक है, बहुत बार बहुत बार पूछा हुआ है। वो या तो नेम दे देता है कि ये कौन सी इंप्योरिटी है, या वो डायरेक्ट पूछ लेता है कि डोनर इंप्योरिटीज के एग्जांपल बताओ। सीधा बोल दिया एल्यूमिनियम कौन सी है जी, एल्यूमिनियम से क्या बनेगा, पी टाइप के एन टाइप। आप बोलोगे एल्यूमिनियम पास बी में तो आता नहीं, बागी में जरूर आता है। हाँ जी, ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी है तो ये तो पी टाइप बनाएगा जी, एक्सेप्टर इंप्योरिटी है ये, और ये पी टाइप सेमीकंडक्टर बनाएगा। तो ऐसे टेक्निकली सोचना भी आपको, ठीक है। तो P N junction diode, P N junction, P N junction diode करेंगे नेक्स्ट क्लास में, मे बी फ्राइडे को जब स्कूल आओगे तब करेंगे। तो ऑल the best.